हेलो जी, स्वागत है आपका। तो आज हमने बनाए हैं बहुत ही टेस्टी से, क्रिस्पी से चीज़ी कॉर्न टोस्ट। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बने हैं, क्रिस्पी है। लास्ट तक वीडियो ज़रूर देखिए, अगर आपको पसंद आ जाए तो लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चीज़ी कॉर्न टोस्ट बनाने के लिए हमने यहाँ पर ले ली है प्याज। प्याज को हमने कुछ को बारीक कट किया है और कुछ को थोड़ा मोटा मोटा रखा है। आप चाहें तो बिल्कुल बारीक कट कर सकते हैं और आप यहाँ पर शिमला मिर्च भी ले सकते हैं। पर हम यहाँ पर सिर्फ डालेंगे स्वीट कॉर्न। स्वीट कॉर्न्स को अच्छे से पानी में बॉईल कर कर मैंने इसको छलनी पर निकाल दिया था। अब इसको डाल देंगे हम प्याज के साथ। तो ये हमने डाल लिया है और अच्छे से अब इनको मिक्स कर लेंगे। तो ये बढ़िया तरीके से मिक्स हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। तो यहाँ पर हमने वाइट वाला नमक लिया है। अब डाल देंगे इसमें चिली फ्लेक्स। और ये बहुत ही टेस्टी बनकर रेडी होता है, बच्चों को बहुत पसंद आता है। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो चिली फ्लेक्स कम यूज़ करेंगे। और अब इसमें डाल देंगे ऑरिगेनो या फिर मिक्स हर्ब। इन सभी चीज़ों को एक बार फिर से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें हम डाल देंगे मेयोनीज़। आपके पास अगर मेयोनीज़ नहीं है तो आप यहाँ पर दूध की मलाई भी डाल सकते हैं, उससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो मैंने यहाँ पर मेयोनीज़ डाली है। अगर आप दूध की मलाई यूज़ कर रहे हैं तो दूध की मलाई के अंदर आप प्याज और स्वीट कॉर्न्स डालिए। उसके बाद इसको आराम से मिक्स कीजिए, बहुत ही अच्छे से मिक्स हो जाएगा। मेयोनी यूज़ कर रहे हैं तो मेयोनीज़ को ऊपर से डालिए। तो अच्छे से इसको हमने मिक्स कर लिया है। ये स्टफिंग हमारी बढ़िया तरीके से बनकर रेडी है। तो चलिए चलते हैं अब अगले प्रोसेस पे। तो यहाँ पर हमने ले ली है चीज़। आप स्लाइस वाली चीज़ भी ले सकते हैं। और अब हमने रख दिया है गैस पर तवे को और तवा हो चुका है गरम। उस पर हम घी, बटर या फिर ऑयल लगा देंगे अच्छे से। और अब इस पर रख देंगे हम अपनी ब्रेड। तो मैंने यहाँ पर वाइट वाली ब्रेड ली है, ब्राउन ब्रेड भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर अभी हमने सिर्फ दो ब्रेड ली है। हमें इतनी ब्रेड लेनी है जो कि अच्छे से कवर हो सके। अगर हम ज़्यादा ब्रेड लेंगे तो कवर नहीं हो पाएगी। तो अब इसको हम नीचे से थोड़ा सा क्रिस्पी सा कर लेंगे, क्योंकि हमें एक एक साइड में इसकी स्टफिंग लगानी है। तो हम कच्ची ब्रेड नहीं लेंगे, इसको थोड़ा सा क्रिस्पी कर लेंगे एक साइड से। तो मीडियम फ्लेम पर हमने इसको हल्का सा क्रिस्पी कर लिया है। तो इसको पलट लेंगे ऐसे ही। मैंने अब दोबारा इसमें घी या बटर नहीं लगाया है, आप चाहे तो लगा सकते हैं। और अब हम इसके ऊपर लगा देंगे स्टफिंग। स्टफिंग लगाने से पहले फ्लेम को हम कर देंगे बिल्कुल स्लो, क्योंकि अभी हम स्टफिंग लगाएंगे उसके बाद हम रखेंगे चीज़ और ये ब्रेड जल्दी से पक जाएगी। तो अभी हमें ब्रेड को नहीं पकाना है, तो फ्लेम को हम कर देंगे बिल्कुल स्लो और इसके ऊपर लगा देंगे अपनी स्टफिंग। अगर आप स्लाइस वाले स्लाइस वाला चीज़ यूज़ कर रहे हैं तो उस पहले स्लाइस लगा दीजिए, उसके ऊपर ये स्टफिंग रख दीजिए। तो यहाँ पर हमने स्टफिंग लगा दी है।
हो चुका है अच्छे से रेडी और अब हम इसके ऊपर रख देंगे चीज़। तो चीज़ को अब हम इस तरीके से आराम आराम से रख देंगे और फ्लेम का हम ध्यान रखेंगे कि फ्लेम हमें मीडियम नहीं करनी है, स्लो फ्लेम हम रखेंगे। तो अच्छे से भर भर कर इसमें चीज़ डाल देंगे। इस तरीके की रेसिपीज़ बच्चों को बहुत पसंद आती है, आप बना के अपने बच्चों को खिला सकते हैं, बच्चे खुश हो जाएँगे। और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए। तो अब हमने इसके ऊपर चीज़ डाल दिया है और इसको कवर कर देंगे किसी ढक्कन से या फिर प्लेट से। तो दो मिनट बाद हमने इसको हटाया है तो इसको थोड़ा सा हम चेक कर लेंगे कि नीचे से जल तो नहीं रहा है, अभी जला तो नहीं है ये। फ्लेम हमने मीडियम कर दी थी। और अब इसके हम किनारों पर पानी इस तरीके से छीट छींटे मार देंगे पानी के। पानी डालने से इसमें बहुत अच्छे से भाप होगी और जैसे हम इसके ऊपर पानी डालेंगे ना गर्म तवे पर तो इसको हम ऐसे कवर कर देंगे जिससे कि जो भाप हो उससे हमारा जो चीज़ है वो अच्छे से मेल्ट हो सके। तो मीडियम फ्लेम रखेंगे और थोड़ा सा पानी साइड में डालेंगे, ब्रेड पर हमें नहीं डालना है पानी, साइड में ही डालेंगे। और ये देखिए अब दोबारा से मैंने पाँच मिनट बाद इसको उठाया है, देखिए गर्म है, इसको हम हटाएंगे और आप देख सकते हैं कितना बढ़िया तरीके से चीज़ हमारा मेल्ट हो चुका है। अब ये ज़्यादा शाइन मार रहा है, अभी आपको पास से दिखा देती हूँ। ये देखो कितना बढ़िया तरीके से हमारा चीज़ जो है वो मेल्ट हो चुका है हमारा, ये देखो। और ये नीचे से बिल्कुल भी नहीं जला है, बढ़िया तरीके से क्रिस्पी हो चुका है और चीज़ भी हमारा बढ़िया तरीके से मेल्ट हुआ है। अगर कभी भी हमारा चीज़ मेल्ट नहीं होता है तो हम इस तरीके से गरम तवे पर थोड़ा सा पानी की छींटे मारेंगे ना तो उसमें जो भाप होगी उसको हम ढक देंगे, तो साथ साथ जो भाप उठेगी ना छींटे मारे हुए पानी से, उससे हमारी चीज़ अच्छे से मेल्ट हो जाता है। तो चलिए अब इसको हम देख लेते हैं, देखिए कितना बढ़िया लग रहा है। अब ये देखो बढ़िया गर्मा गर्म बनकर रेडी है हमारा चीज़ी कॉर्न टोस्ट और मुंह में आ चुका है पानी। अब इसको हम फटाफट से कट कर कर सर्व करेंगे। तो कट करने से पहले हम इसके ऊपर डालेंगे चिली फ्लेक्स, जिससे कि ये दिखने में और भी ज़्यादा अच्छा लगे। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो चिली फ्लेक्स स्किप कर दीजिए। तो यहाँ पर हमने चिली फ्लेक्स डाल दिया है और अब इसको हम कट करेंगे, क्योंकि अब रुका तो जाएगा नहीं इतने गर्मा गर्म टेस्टी से टोस्ट देखकर। तो इसको हम फटाफट से कटर से या फिर चाकू के हेल्प से कट कर लेंगे।
ये हो चुका है बढ़िया तरीके से कट और आप कट करते हुए देख सकते हैं कितने क्रंची बने हैं। ये देखिए, अब आपको पास से दिखा दो कितना बढ़िया लग रहा है ना, चीज़ मेल्ट हो चुका है और क्रिस्पी है बिल्कुल नीचे से। टोस्ट हमारा बनकर रेडी है। तो चलिए इसको फटाफट से सर्व कर लेते हैं। ये देखिए हमने सर्व कर लिया है। इसके साथ किसी भी केचप की ज़रूरत नहीं है, ऐसे भी आप इसको एंजॉय कर सकते हैं। ऐसी इजी रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए। ये देखिए बढ़िया सा हमारा चीज़ी कॉर्न टोस्ट बनकर रेडी है। आप कीजिए टेस्टी सा नाश्ता एंजॉय। मिलते हैं अब आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, एंजॉय।